तो फ्रेंड्स, मैं हूँ sajida और आज आपके साथ Ramzan special में शेयर करूँगी बटाटे की भजिया। आप परफेक्ट बटाटे की भजिया घर पे बना सकते हो बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। इसके लिए आपको बटाटा लेना है, इक्वल शेप पे आपको कट करना है, कहीं भी पतला नहीं होना चाहिए, ना ही कहीं पे जाड़ा होना चाहिए, इक्वल शेप में होना चाहिए। और हम यहाँ पे ले रहे हैं मिक्सिंग बॉल और उसमें ऐड कर लेंगे बेसन। तो बेसन आपको ले लेना है एक कप, किसी भी चीज़ से आप मेजरिंग कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे लेंगे मसाले। मसाले में ऐड करना है एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, छोटा चम्मच हम लेंगे यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर और रेड चिली पाउडर। अब बारी है थोड़ा सी हल्दी ऐड करने की, तो एक छोटी चाय की चम्मच हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। अब इसमें नमक ऐड करना है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए, नमक कम या ज़्यादा कितनी क्वांटिटी में आप बना रहे हो। अब नमक ले लिया है, अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसमें आपको एक अच्छा सी बैटर बनाना है। अगर आपका बैटर बढ़िया सी बनेगा तभी आपकी जो भजिया है, पकोड़े है, जिस चीज़ के लिए भी आप बैटर बना रहे हो ना, वो परफेक्ट रहेगा, तो आपकी जो रेसिपी है फुल कम्प्लीटली परफेक्ट रहेगी। तो देखिए कितना बढ़िया सी हमारा बैटर बना है। इसी तरीके से आप बैटर बना लीजिए और एक एक सारे स्लाइसेस जो है आलूओं के सेट कर लीजिए। और यहाँ पे मैंने तेल को भी गरम करने के लिए रख दिया है, तेल भी हमारा बढ़िया गरम होना चाहिए। फिर उसको अच्छे से डिप करके इसमें फिर डालते फ्राई करेंगे। तो देखिए तेल हमारा परफेक्ट गरम हो गया है। अब हम इसमें एक एक करते हुए बटाटे के स्लाइसेस को मिक्स करेंगे बैटर में और डालते जाएंगे। जितनी क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हो बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे देखिए एक भजिया थोड़ा एक्स्ट्रा हो गई है, तो यहाँ पे मैं चार ही फ्राई करूँगी। ये देखिए, और हमारी भजिया देखिए कितना फटाफट से फूल रही है, यानी हमने जो बैटर बनाया था वो परफेक्ट था। ये देखिए, इसी तरह से आप किसी भी चीज़ का बैटर बना सकते हो और वो परफेक्ट होना चाहिए, तभी आपकी रेसिपी, कोई भी चीज़ हो गया, पनीर का हो गया, आप किसी भी चीज़ का बना रहे हो, ठीक है। तो इसको देखिए कितना फूला फूला हमारा पकोड़े बन रहे हैं, देखिए। तो मैं इसको निकाल लूँगी, एक मिनट ही लगता है इसको फ्राई होने के लिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि हमारा तेल जो है वो गरम था। तो अब मैं दूसरा आपको दिखा देती हूँ फ्राई करके, दूसरा वाला भी कितना बढ़िया सी फ्राई हो रहा है, ये देखिए। तो इस बार मैंने चार ही फ्राई किए एक साथ, ठीक है। पहले तो मैंने पाँच किया हुआ था फ्राई।
तो अब मैं इसको भी निकाल लूँगी क्योंकि तेल गरम है, फटाफट से फ्राई हो जाती है। झटपट की रेसिपी है और बनाने का तरीका भी बहुत ही सिंपल है। तो देखिए इसी तरह से मैंने सारे बना लिए हैं। खूब बढ़िया सी बनकर तैयार हुई है हमारी भजिया। दोस्तों मेरी Video आप लोग को कैसी लगी है बताना ज़रूर। और अंदर से मैं आपको बता देती हूँ, देखिए आलू भी बिल्कुल कच्चे नहीं हैं, परफेक्ट से पक गए हैं क्योंकि इक्वल शेप में कट किया हुआ था। Video पसंद आई है तो subscribe करिए, Like और share करना ना भूलिए। Thank you.